तो आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ Tu Jhoothi Main Makkar, जो कि थिएटर्स में रिलीज हो चुकी है। जानते हो बहुत दिन बाद ट्राई कर रहा हूँ तो थोड़ी बहुत गलती तो माफ़ कर देना। आइए शुरू करते हैं। कहानी शुरू होती है एक लड़की से जिसको अपना एक ब्रेकअप करवाना होता है अपने बॉयफ्रेंड से, तो वो दो बंदे को कॉल करती है और उसको पैसे दे के अपना ब्रेकअप करवाने के लिए आइडिया सुझाती है। तो वो दो बंदे कौन होते हैं? अपने लीड कास्ट अनुभव सिंह बस्सी और Ranbir कपूर। तो भाई Ranbir कपूर जिनका मूवी में नाम होता है मिक्की, जिनका ये निक नेम होता है और रियल नेम होता है रोहन, और उसका दोस्त होता है, बेस्ट फ्रेंड होता है अनुभव सिंह बस्सी, जिसका नाम होता है मानू। वो दोनों अपने तरकीब लगाते हैं, आइडिया लगाते हैं और उस लड़की का उस लड़के से ब्रेकअप करा देते हैं और उसके बदले में अपनी फीस ले लेते हैं जो कि होती है दो लाख रुपए। अब ये उनका बिजनेस होता है, पार्ट टाइम बिजनेस, जो ये अपने मौज के लिए अपनी जो ये खुद से करते हैं। वैसे तो Ranbir कपूर यानी कि मिक्की का खुद का एक फैमिली बिजनेस होता है, काफ़ी बड़ा होता है, तो उसको कमाने की कोई जरूरत नहीं होती। हमें दिखाया जाता है कि मिक्की के घर में उसके मम्मी पापा होते हैं, उसके भैया भाभी होती है, उसके एक भतीजी भी होती है और उसकी दादी भी होती है। अब मिक्की अपने दोस्त मानू के साथ गाड़ी में जा रहा होता है, जहाँ पे हमें बताया जाता है कि मानू की शादी होने, शादी होने वाली होती है उसकी गर्लफ्रेंड से, जो वो चाहता है कि वो अपनी शादी नहीं करनी चाहता क्योंकि वो उससे इरिटेट हो चुका है। अब वो वही अपने फ्रेंड यानी कि मिक्की से कहता है कि तू मेरा ब्रेकअप करवा दे, जो तेरी फीस है वो मैं दे दूंगा, लेकिन मुझे एक काम जरूर करवाना है। इस पे मिक्की कहता है कि दो दिन बाद हम बैचलर पार्टी पे जाने हैं और तू कह रहा है कि आज तुझे ब्रेकअप करना है, तुझे शादी नहीं करनी, ये कैसी बातें कर रहा है तू। फिर वो बाद में उसके लिए कन्विंस हो जाता है, उसका ब्रेकअप कराने के लिए तैयार हो जाता है। फिर अब उनको रास्ते में फ़ोन आता है जहाँ उन्हें पता चलता है कि मानू के पापा गुजर गए हैं। अब वो वहाँ पे जाते हैं तो वो अपना पहुँचने के बाद मानू और मिक्की खड़े हुए होते हैं। तभी मानू कहता है कि मुझे कैसे भी किसी भी हालत में इससे अलग होना है, तू अपना काम शुरू कर दे। अब अपने दोस्त की मदद करने के लिए मिक्की जाता है और उसकी, उसकी होने वाली पत्नी के मन में उसके खिलाफ जहर भरने लगता है, यानी कि उसकी बुराइयां करने लगता है। लेकिन वह फिर भी नहीं मानती, वो इस बात पे अड़ी रहती है कि वो उसी से ही शादी करेगी। अब मिक्की का एक कोड वर्ड होता है जो वो अपने दोस्त से बुलवाता है, वो ये होता है कि मैं मानू ये अपने पूरे होशोहवास में चाहता हूँ कि मुझे उसके साथ नहीं रहना और मुझे वो अपनी लाइफ में चाहिए भी नहीं। इसके बाद वो फिर से अपने काम पे लग जाता है। और वहीं जब ये दोनों आपस में बातें कर रहे होते हैं, मिक्की की भतीजी होती है जो कि उनका साथ देती है इस काम में और आधे पैसे खुद रख लेती है। तो जानती है कि वो ब्रेकअप करवाता है, ये उनका काम। अब वो अपने बैचलर पार्टी के लिए तैयार हो जाते हैं, लेकिन प्रॉब्लम ये होती है कि उनकी बैचलर पार्टी मानू की होने वाला वाइफ उन दोनों के साथ जा रही होती है। अब वहाँ जाने के बाद मानू के पास एक कॉल आता है और वो मिक्की और उसके होने वाले वाइफ को एक क्लब में लेके जाता है, जहाँ पे मिक्की को दिखती है एक डांसर जो कि और कोई नहीं बल्कि श्रद्धा कपूर होती है। श्रद्धा कपूर का मूवी में नाम होता है निशा और उसका निक नेम होता है टीनी। अब मिक्की को टीनी से प्यार हो जाता है, लेकिन वहीं पर मानू कहता है कि तू यहाँ पर मेरा ब्रेकअप करवाने आया है या फिर अपनी आशिकी लड़ाने आया है, तू सिर्फ इस पर फोकस कर और मुझे इससे अलग करवा। लेकिन वो कहता है कि तू अब उससे शादी कर ले, कभी कभी ऐसी जोड़ियाँ बनती है और उसको फंसा देता है। खुद निकल पड़ता है उसके रूम की तरफ, यानी कि टीनी के रूम की तरफ, यानी कि श्रद्धा कपूर के रूम की तरफ, और उससे कुछ बातें करता है वहाँ पे जाके। उन्हें बताया जाता है कि टीनी और कोई नहीं बल्कि मानू की होने वाले वाइफ की फ्रेंड ही होती है जो कि उसके साथ आई हुई होती है। अब मिक्की टीनी के साथ बहुत सा टाइम स्पेंड करता है, दोनों आपस में एक दूसरे को जानते हैं, क्लोज आ जाते हैं। फिर टीनी, फिर टीनी कहती है कि अब मैं तुझसे प्यार नहीं करती, तुम मुझसे दूर हो जाओ। लेकिन मिक्की कहता है मैं तुझसे सच्चा प्यार करता हूँ और मैं तुझे अपने शादी कर कर अपने घर लेके जाना चाहता हूँ, यानी कि अपने फैमिली वालों से मिलवाना चाहता हूँ। लेकिन वो उसके लिए तैयार नहीं होती, अभी वो उसको उस पर बिलीव करना स्टार्ट नहीं किया था उसने। लेकिन फिर at the end bachelor party खत्म होने तक वो हाँ कर देती है उसके प्रपोजल को लेकर। फिर मिक्की टीनी को अपने घर पे बुलाता है, अपनी फैमिली वालों से मिलवाने के लिए बुलाता है, जहाँ पे वो अपनी फैमिली से उसको इंट्रोड्यूस कराता है।
लेकिन उसकी फैमिली उससे इंट्रोड्यूस होती है। अब भाई आता है मानू की शादी का दिन, वहीं पर वहीं पर टीनी के घर वाले भी आ जाते हैं और वहाँ पर टीनी के घर वाले मिलते हैं मिक्की के घर वालों से, जहाँ पे उनको पता चलता है अब टीनी ने अपने घर वालों को बताया नहीं था कि वो मिक्की को पसंद करती है। अब मिक्की के घर वाले उनसे मिलते हैं और उनको बता देते हैं कि ये दोनों आपस में प्यार करते हैं और शादी करना चाहते हैं। ये बात सुनकर एक बार तो उनको शौक लगता है, लेकिन फिर वो नॉर्मल हो जाते हैं। अब घर जाने के बाद वो अपनी बेटी टीनी से पूछते हैं कि तुमने हमें बताया क्यों नहीं। यहाँ पे वो अपने घर वालों को सब कुछ बता देती है मिक्की के बारे में। वो भी एक्सेप्ट कर लेते हैं और करेंगे भाई, क्योंकि लड़का हैंडसम और रिच फैमिली से बिलोंग करता है और वो उनके बेटे को खुश रखेगा, इसलिए वो इस रिश्ते के लिए हाँ कर देते हैं। अब टीनी का मिक्की के घर वालों के साथ आना जाना काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। वो डेली उनके घर पे आती है, उनको अच्छे से जानती है, परखती है और तो और उस मिक्की के घर वाले उनके रहने के प्लानिंग भी कर देते हैं, उनके लिए एक नया फ्लैट खरीद देते हैं, यहीं पे रहने का सेटलमेंट सब कुछ इंतजाम कर देते हैं कि वो शादी के बाद खुश रहे। अब आता है कहानी में असली ट्विस्ट। अब एक दिन मिक्की टीनी से मिलने के लिए जा रहा होता है, वहीं पर मिक्की के पास से कॉल आता है। अब जैसे कि मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग में बता दिया है कि मिक्की ब्रेकअप तुड़वाने का भी काम करता है, ब्रेकअप कराने का। तो अब उसके पास एक कॉल आता है, उस पर कॉल पे एक लड़की होती है जो उससे कहती है कि उसे ब्रेकअप कराना है और वो जितने पैसे चाहिए वो दे सकती है, वो दो लाख रुपए देने के लिए तैयार है, लेकिन शर्त ये होती है लड़का गलत होना चाहिए और लड़की सही होनी चाहिए, ये उसकी शर्त होती है, क्योंकि वो तो अपने कस्टमर की कंडीशन फुलफिल कर देगा। क्योंकि लेकिन फिर हमें दिखाया जाता है कि वो लड़की और कोई नहीं बल्कि खुद टिन्नी होती है, जिसकी शादी होने वाली होती है मिक्की के साथ। अब मिक्की को यह बात पता नहीं होती कि ये टिन्नी का कॉल है। अब मिक्की के घर वाले मिलने के लिए जा रहे होते हैं टिन्नी के घर पे। वहीं पर मिक्की के पास कॉल आता है टिन्नी का, जहाँ पे टिन्नी कहती है कि तुम कर क्या रहे हो, सात दिन हो चुके हैं, तुमने कुछ भी एफर्ट नहीं मारे। जहाँ पे वो कहता है कि तुम एक काम करो, अपने घर वालों को पंडित से मिलवाओ और कुंडली मिलवाने की बात करो। ऑफकोर्स पंडित कुछ ना कुछ अनमैच मिलाएगा और तुम्हारा रिश्ता टूट जाएगा, तुम्हारी शादी उससे नहीं हो पाएगी। इसके लिए वो हाँ कर देती है। अब यहाँ से मिक्की अपने घर वालों को लेकर टीना के घर पे जाता है, जहाँ पे जहाँ पे टीना कुंडली की बात छिड़वा देती है, क्योंकि ऑफकोर्स वो तो वही लड़की है जो उससे ब्रेकअप करना चाहती है। अब पता चलता है कि कुंडली छत्तीस के छत्तीस गुण मिल चुके हैं। फिर टीना उसके पास कॉल करती है, यानी कि ब्रेकअप वाले के पास, और उससे कहती है कि छत्तीस के छत्तीस गुण मिल चुके हैं, तुम करवा क्या रहे हो। फिर उसको शक होता है कि यहाँ पर मैं जिससे शादी करने आया हूँ उसके भी छत्तीस के छत्तीस गुण मिल चुके हैं, यानी कि ये वही लड़की है, ये टिन्नी है जो मुझसे बातें कर रही है, ये मुझसे अलग होना चाहती है, मुझसे शादी नहीं करना चाहती। अब ये बात वो अपने दोस्त बस्सी को बताता है, यानी कि मानू को बताता है। जहाँ मानू कहता है कि भाई देख ले, अब तुझे इससे शादी नहीं करनी चाहिए अगर तू मेरी सलाह माने तो। ये बात पता चलने के बाद उसी शाम वो दोबारा कॉल करता है एज ए कस्टमर उसके पास, उससे कुछ जानकारी हासिल करता है, उससे पूछता है कि उस लड़के का नाम क्या है जिससे तुम ब्रेकअप करना चाहती हो। तो उससे पता चलता है, वो सीधा बता देती है उस लड़के का नाम रोहन है, यानी कि मिक्की, जिससे मैं ब्रेकअप करना चाहती हूँ, और उसका एड्रेस बता देती है। ये सुनने के बाद उसका शक बिल्कुल यकीन में बदल जाता है कि ये टिन्नी है जो मुझसे अलग होना चाहती है। ये पता चलने के बाद वह भी गेम खेलने लगता है और उसके मन में एक डाउट होता है कि आखिर ये सीधा आके मुझसे बात क्यों नहीं कर रही और आखिर रीज़न क्या है कि ये जो मुझसे शादी नहीं करना चाहती है। अब ये प्लान फेल होने जाने के बाद दोबारा टिन्नी उस दोबारा टिन्नी मिक्की को फ़ोन करती है और उससे पूछती है कि तुम्हारा प्लान फेल हो चुका है, तुम दूसरा रास्ता बताओ, मैं कैसे उससे अलग हो सकती हूँ। अब दोबारा जैसे मिकी को पता होता है कि ये टिन्नी बात कर रही है तो वो उससे कहता है कि तुम उसको जीलियस फील करवाओ।
अब जेलस फील कराने के लिए टिन्नी जब मिक्की से मिलती है तो अपने साथ एक लड़का लेके आती है अपने फ्रेंड के नाम पे। और वो लड़का कौन होता है भाई? अब वो होता है कार्तिक आर्यन। वो आता है और उसके साथ रहता है ताकि वो मिक्की को जीलियस फील करा पाए। लेकिन मिक्की को सब कुछ पता होता है, उसने ये सब कुछ प्लान किया हुआ है। ऑफकोर्स कोई कुछ भी रिएक्ट नहीं करता और वहाँ से एक बहाना लेके चला जाता है। अब श्रद्धा कपूर, अब श्रद्धा कपूर यानी कि टिन्नी फिर दोबारा फ़ोन करती है मिक्की को और अगला प्लान पूछती है जब वो बताता है कि अब तुम उसको उसकी लॉयल्टी चेक करो। फिर वही वही बात कि अब वो लॉयल्टी चेक करने के लिए अपनी एक फ्रेंड को बुलाती है और वो फ्रेंड कौन होती है नुसरत भरूचा। अब भाई उसको मिक्की के साथ अकेला छोड़ के चली जाती है और अपने काम से बाहर चली जाती है। लेकिन वो प्लान भी फेल होता है क्योंकि ऑलरेडी मिक्की सब कुछ उसको पता होता है, उसी का ही प्लान किया हुआ होता है। और मिक्की दोनों आपस में बातें कर रहे होते हैं, जहाँ पर मानू कहता है कि तुझे उससे शादी नहीं करनी चाहिए, तुझे पता है कि वो तुझसे प्यार नहीं करती। जहाँ पर वो कहता है कि मैं जानता हूँ मुझसे प्यार तो करती है लेकिन मुझे बता नहीं बता नहीं पा रही है कि रीज़न क्या है और ये मुझे जानना है। अब मिक्की के पास कॉल आता है टिन्नी का, जहाँ पे वो उसे एज ए कस्टमर बताती है कि तुम्हें रीज़न जानना है तो तुम ये शादी तुड़वा सकते हो। जहाँ पे वो कहता है हाँ, तो उसको रीज़न बताती है कि रीज़न ये होता है भाई कि वो फैमिली की वजह से इस शादी नहीं करना चाहती, वो चाहती है कि मिक्की पूरी तरीके से उसका रहे, फैमिली को छोड़ के उसके साथ रहे। जहाँ पे मिक्की इस बात के लिए तैयार नहीं होता तो ऑफकोर्स उसको मना ही करेगा भाई, क्योंकि उसके लिए उसकी फैमिली पहली प्रायोरिटी है, उसके बाद गर्लफ्रेंड। इसके बाद शादी वाले दिन ऐसे जैसे मिक्की ने सब कुछ प्लान किया होता है, एक लेटर वो टिन्नी के पास व्हाट्सअप करवा देता है अपने फ्रेंड के हाथों, जहाँ पे वो लेटर दोबारा टिन्नी मिक्की को व्हाट्सअप कर देती है, जिस लेटर में लिखा हुआ होता है कि टिन्नी को एक scholarship मिली है, एक ऑफर आया है, कि टिन्नी को एक ऑफर आया है बेंगलोर की तरफ से और वो वहाँ पे जॉब करना चाहती है और वो वहाँ पे ही रहेगी। ये लेटर पढ़ने के बाद मिक्की कहता है कि मैं तुझे वहाँ नहीं जाने दूँगा, तू यहीं मेरे फैमिली के साथ रहेगी। अब इसी चीज़ को लेके वो उसे शादी तोड़ देता है और उसका ये जो ताकि उसको लगे कि टीनी ने जिससे फ़ोन किया था ब्रेकअप वाले को, उसने अपना काम कर दिया है। अब ऐसा एग्जैक्टली होता है और सभी घर वालों की नज़र में गलत हो जाता है मिक्की, क्योंकि उन सबको लगता है कि ये चलता है हमारी बेटी से और ये इसको आगे बढ़ता नहीं देखना चाहता, ये इसको बाहर नहीं जाने देता, इसकी छोट सोच, ये सब कहानी घटित हो जाती है। और इसके बाद मिक्की फ़ोन करता है टिन्नी के पास और उससे कहता है कि मैम आपका काम हो चुका है, अब तो आप खुश हो। जाके वो कहती है हाँ मेरा काम हो चुका है, मैं तुम्हारी पेमेंट पूरी कर दूँ। भाई मानो की बीवी होती है वो प्रेगनेंट होती है और उसके गोद भराई की रस्म होती है, जहाँ पे टिन्नी उसकी बेस्ट फ्रेंड होने के साथ उसके साथ आती है और वहाँ पर मानो का बेस्ट फ्रेंड होता है मिक्की, वो भी उसके नाते उसके साथ आता है। अब ये दोनों आपस में दोबारा मिलते हैं, इनकी थोड़ी बहुत बातचीत होती है एज ए फ्रेंड। लेकिन जैसे ही नेक्स्ट डे मिक्की जाने वाली होती है तो वो उस रात एक रात पहले सो रही होती है, उसके साथ सो रही होती है मिक्की की भतीजी। तो वो उसको बताती है, उससे पूछती है कि आपने ये सब क्या किया है, ये सब नहीं करना चाहिए था, मैं आपको अपनी मामी मान चुकी थी। जब वो कहती है कि मैं तुम्हारे मामा से यानी कि मिक्की से प्यार नहीं करती। अब वो लड़की कहती है कि तो कोड वर्ड बोलो कि मैं टिन्नी ये ऐलान करती हूँ, मैं उसको लाइफ में कभी भी नहीं देखना चाहती। अब ये सुनने के बाद उसको रियलाइज़ होता है कि उसको ये बात कैसे पता चली, तो वो उससे पूछती है, फिर वो कहती है कि ये मुझे मेरे मिक्की मामा ने बताया है। अब ये सुनने के बाद उसको पता चल जाता है कि कॉल पे जो ब्रेकअप वाला था वो और कोई नहीं बल्कि मिक्की ही था। अब वो लंदन जाने से पहले उसके पास फ़ोन करती है और उसको अपने घर पे बुलाती है और उससे कहती है कि तुम ही थे वो जिसने ये सब कराया है। जहाँ पे कहता है कि तुम्हें किसने बताया, फिर वो कहती है इस सबको छोड़ो, तुम मुझसे प्यार करते हो या नहीं। जहाँ पे वो कहता है कि मैं तुझसे प्यार नहीं करता। फिर वो इसको बताती है कि तुमने मेरे साथ ये गेम क्यों खेला, तुम क्यों फ़ोन पे, तुम्हें पता चलने के बाद भी कि ये मैं हूँ, तुम क्यों ये सब जानना चाहते थे। मैं चाहते थे कि तुमको रीज़न ना पता चले और मैं चुपचाप चले जाऊँ, क्योंकि मैं नहीं चाहती कि तुम्हें यह पता चले और तुम और तुमको दोनों में से किसी एक को चुनना पड़े। जब वो समझाता है कि मेरी फैमिली ऐसी नहीं है, मेरी फैमिली आज की फैमिली की तरह मॉडर्न फैमिली है, वो तुमको समझेगी, तुम्हारी हर बात को, तुम्हारे हर जज्बात को मेरे से ज़्यादा समझेगी। मैं और मैं आज जो कुछ भी हूँ अपनी फैमिली के लिए ही हूँ, सो मैं उसको नहीं छोड़ सकता तुम्हारे लिए। अगर तुम मेरे पास आती हो तो उन सबको एक्सेप्ट करके आओ, लेकिन कुछ भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करो। ये बात सुनने के बाद वो भी वहाँ से चली जाती है लंदन के लिए, लेकिन जाते जाते फ़ोन कर देती है मिक्की की फैमिली के पास और उनको बता देती है कि उनका लड़का गलत नहीं था शादी के टाइम, गलती मेरी थी, हमारा लड़का सही था। लेकिन जब मिक्की घर पहुंचता है तो उसके घर वाले खड़े होते हैं और वो पूछते हैं कि टिन्नी लंदन जा रही है। जब वो कहता है हाँ, फिर वो कहते हैं कि उसको रोको अगर तुम हमारी खुशी देखना चाहते हो तो। अब ये सुनने के बाद वो भी तैयार हो जाता है और अपनी पूरी फैमिली को गाड़ी में बिठाकर एयरपोर्ट के लिए निकल पड़ता है। वहाँ पे जाने के बाद बहुत ही मुश्किल से, बहुत ही मेहनत करने के बाद फैमिली वालों को और उसको टिन्नी मिल जाती है और उसको वापस वो घर ले आते हैं, उनकी शादी हो जाती है। और भाई ये होती है हमारी मूवी की हैप्पी एंडिंग। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो चैनल चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अगर ऐसी एक्सप्लेनेशन आगे देखनी हो तो comment सेक्शन में बता देना। मैं मिलता हूँ अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए ओके बाय।